इस video mein main aapko batane Ja Raha hun कि jandhan khate ko Samanya saving account mein kaise badla jata hai. दोस्तों, इसके लिए एक बहुत ही साधारण सा प्रोसेस है। आपको एक सिंपल सा application लिख लेना है। आपके पास बस एक सादा पेपर होना चाहिए और आपको application को ब्लू या ब्लैक कलर के पेन से लिखना है। पूरा application आपको एक ही कलर के पेन से लिखना है। जैसे अगर आप ब्लैक पेन से लिख रहे हैं तो पूरा application ब्लैक पेन से लिखेंगे, अगर ब्लू पेन से लिख रहे हैं तो ब्लू पेन से लिखेंगे। एक बात और आपको याद दिला दूं कि बैंक जाते समय आप पैन कार्ड और आधार कार्ड दोनों साथ लेके जाइएगा, क्योंकि दोनों का फोटो कॉपी लगता है और दोनों ही फोटो कॉपी पे आपको सिग्नेचर करना होता है। Application को आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में लिख सकते हैं। मैं आपको दोनों ही भाषा में लिख करके दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको हिंदी में दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर लिखना है सेवा में, उसके बाद से कामा लगा देनी है। उसके बाद से थोड़ा सा दाहिने तरफ नीचे यहाँ पे आपको लिखना है शाखा प्रबंधक, और नीचे यहाँ पे शाखा प्रबंधक आपने यहाँ पे लिखा हुआ है तो उसके नीचे आपको यहाँ पे बैंक का नाम लिखना है। जैसे मेरा बैंक पंजाब नेशनल बैंक है तो आपका जो भी बैंक हो, जैसे एसबीआई हो सकता है, केनरा हो सकता है, जो भी बैंक हो आपको उसका नाम लिखना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे कामा लगा देनी है। कामा लगाने के बाद से शाखा लिख करके और जो आपके बैंक के ब्रांच का नाम है वो नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। जैसे मैं जिस ब्रांच में आया हूँ इसका नाम भाटपार रानी है तो मैं यहाँ पे भाटपार रानी लिख दे रहा हूँ। उसके बाद से नीचे यहाँ पर थोड़ा सा बाईं तरफ विषय लिखना है और विषय में आपको लिख देना है जनधन खाते के सामान्य बचत खाते में बदलने हेतु, ठीक है। उसके बाद से आपको नीचे ठीक विषय के नीचे यहाँ पे थोड़ा सा जगह छोड़ देनी है और उसके बाद से नीचे आपको यहाँ पे महोदय लिखना है, कामा लगा देनी है। अब आपको यहाँ पे application शुरू करना है कि सविनय निवेदन है कि प्रार्थी, तो उसके प्रार्थी के बाद से जिस व्यक्ति का account है उस व्यक्ति का यहाँ पे नाम लिखना है। जैसे मैं जिनका फॉर्म भर रहा हूँ उनका नाम संतोष कुमार है, तो जो व्यक्ति आपका जो नाम है वो आपको अपना नाम लिखना है, दूसरा कुछ नहीं लिखना है। यानी आपके पासबुक पे जैसा नाम है वही नाम आपको यहाँ पे लिख देनी है। उसके बाद से लिखना है कि का खाता आपके बैंक में है। उसके बाद से यहाँ पे आपको खाता संख्या लिख देनी है, यानी आपके जो पासबुक पे आपका जो खाता संख्या है वो खाता संख्या आपको लिखना है। उसके बाद से यहाँ पे आगे लिखना है कि और यह एक जनधन खाता है जिसके कारण मैं बहुत कम लेन देन कर पाता हूँ। उसके बाद से पैराग्राफ चेंज कर देनी है। नीचे से लिखना है यहाँ से कि अतः आपसे नम्र निवेदन है कि मेरे जनधन खाते को सामान्य बचत खाते में बदलने की कृपा करें। इतना लिखने के बाद से आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे लिखना है खाता धारक, तो नीचे जिस व्यक्ति का account है उसका नाम यहाँ पे लिखना है। उसके बाद से यहाँ पे खाता संख्या लिख करके खाता संख्या लिख देनी है। उसके बाद से यहाँ पे मोबाइल नंबर जरूर दे देनी है। अब यहाँ बाईं तरफ ऊपर यहाँ पे यहाँ पर आपको दिनांक लिख देनी है और नीचे यहाँ पे हस्ताक्षर लिख करके और उसके बाद से यहाँ पे सिग्नेचर कर देनी है। तो यह आपका application पूरा हो गया।
अब एप्लीकेशन और पैन कार्ड और आधार कार्ड की फोटो कॉपी जिस पे आपका सिग्नेचर होगा, तो इन सभी को आपको सबमिट करना होगा। अब मैं इस एप्लीकेशन को अंग्रेजी में भी दिखा दे रहा हूँ कि अंग्रेजी में कैसे लिखना है। तो मैंने इस पेज के पीछे ही अंग्रेजी में लिखा हुआ है, तो आप अगर इसे अंग्रेजी में लिखना चाहते हैं तो इसी को मैंने अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया हुआ है। तो ये एप्लीकेशन है, आप वीडियो पास करके देख लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको जानकारी अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.